नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हूं एक नया मोबाइल trading स्ट्रेटजी लेके। मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे ये स्ट्रेटजी आप लोग यूज कर सकते हो, कैसे इसको आप लोग चार्ट पे सेट कर सकते हो और कैसे जो स्ट्रेटजी हम लोग यूज करने वाले हैं वो जो इंडिकेशन देता है, कैसे इसको यूज करके आप लोग ट्रेड कर सकते हो और पैसा कमा सकते हो। मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि कैसे आप लोग इफेक्टिवली इसको मैनिपुलेट कर सकते हो, कुछ चेंजेस कर सकते हो और सिर्फ और सिर्फ आपके मोबाइल एप्लिकेशन के द्वारा trading करके ढेर सारा पैसा कमा सकते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये मोबाइल trading स्ट्रेटेजी का डेमोन्स्ट्रेशन। तो दोस्तों, मैं फिर से आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं Welcome Bonus के बारे में। Welcome Bonus पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है, सिंपली मेरे यूट्यूब चैनल पे जाइए Soumyo Roy, कोई भी वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और यहाँ पे Olymp Trade platform ये जो लिंक दिया हुआ है, लिंक को सिंपली आपको क्लिक करना है। लिंक को क्लिक करते ही आप रिडायरेक्टेड हो जाओगे रजिस्ट्रेशन पेज पे। कैसे आपको Welcome Bonus मिलेगा तो मैं दिखाता हूं रजिस्ट्रेशन आप लोगों को कैसा करना है। ये है, यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस डालना है, ये रहा ईमेल एड्रेस। यहाँ पे कोई भी पासवर्ड आप अपने हिसाब से चूज कीजिए और हमेशा ये ध्यान में रखना है दोस्तों आप लोगों की करेंसी हमेशा यूएसडी ही होना चाहिए, यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर दीजिए चेक मार्क को और ये रहा रजिस्टर। तो दोस्तों आपको ये दिख रहा है कि आप रजिस्टर करते ही आपके पास ये स्क्रीन आ रहा है डबल योर डिपॉजिट। तो यहाँ पे जाइए, आराम से आप डिपॉजिट कीजिए और आपको दिख रहा है कि थर्टी डॉलर है, हंड्रेड डॉलर है, टू हंड्रेड डॉलर है। मैं यही बताऊंगा कि टू हंड्रेड डॉलर सिलेक्ट कीजिए, क्योंकि टू हंड्रेड डॉलर आप सिलेक्ट करोगे वन हंड्रेड परसेंट का Bonus मतलब आपके अकाउंट में फोर हंड्रेड डॉलर्स डिपॉजिट होगा। अभी जाऊंगा, डिपॉजिट करूंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग भी सेम कर सकते हो and you guys will get one hundred percent welcome bonus from Olymp Trade. Let's tap deposit. तो दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हो, यहां से भी आप लोग डिपॉजिट करते कर सकते हो, या तो सिंपली आपके वीजा कार्ड या मास्टर कार्ड किसी से भी आप लोग यहां पे जाके करना है। तो ये देखिए मैंने टू हंड्रेड डॉलर का डिपॉजिट करने का निर्णय लिया है and here comes the welcome bonus. 57 minutes बचा हुआ है, विल बी क्रेडिटेड, मतलब आपके अकाउंट में जाएगा चार सौ डॉलर। यहां पे मैं डिपॉजिट दबाऊंगा, तो वेट करते हैं, मैं तब तक अपना कार्ड डिटेल्स फिल इन करता हूं। तो दोस्तों ये मैंने डिपॉजिट किया अपने Olymp Trade trading अकाउंट में दो सौ डॉलर अकाउंट रजिस्ट्रेशन करते ही और मुझे मिला 100% का Bonus. तो ये आप लोगों को दिख रहा है मेरा लाइव अकाउंट का बैलेंस है 400 dollar, you guys can also go ahead and make a deposit and get 100% welcome bonus. So do not miss out on this opportunity. तो दोस्तों चलिए रेडी हो जाइए देखने के लिए कि कैसे मैं आज का ये indicator STOCHASTIC जिसको हम लोग बोलते हैं कैसे चार्ट पे सेट करते हैं और कैसे कुछ छोटा सा चेंजेस हम लोग करते हैं अपने बेनिफिट के लिए और कैसे हम लोग ट्रेड करते हैं और पैसा कमाते हैं। तो पहले चले जाएंगे इंडिकेटर्स के टैब पे। इंडिकेटर्स टैब पे यहाँ पे आप लोगों को STOCHASTIC देख रहा है, प्लस पे दबाइए, नीचे जाइए, यहाँ पे पीरियड वैल्यू 14 है, 14 ही रहने दे, कुछ चेंज करने का जरूरत नहीं है। यहाँ पे पीरियड वैल्यू 14 का कलर चेंज करके रेड कर देंगे और नीचे जो पीरियड वैल्यू है उसका वैल्यू है 3, उसको 3 ही रहने दे और चेंज करके ग्रीन कर दे। तो यहाँ पे मैं फिर से देख लेता हूं एक बार कि यहाँ पे कलर चेंज क्यों नहीं हुआ। ये रहा रेड और नीचे का जो है वो रहा ग्रीन। तो ठीक है, आप लोगों को दिख रहा है कि STOCHASTIC जो indicator है वो मेरे trading चार्ट पे सेट हो चुका है। और अभी मैं आप लोगों को बता दूं कि कैसे आप लोगों को पता चलेगा कि क्या इंडिकेशन STOCHASTIC दिखा रहा है। जो रेड कलर का लाइन है वो जब इंटरसेक्ट करके ऊपर से नीचे आता है, ग्रीन लाइन को इंटरसेक्ट करके ऊपर से नीचे आता है, इसका मतलब यहां पे डाउनवर्ड ट्रेंड का इंडिकेशन है, आपको डाउन ट्रेड ओपन करना है। जब फिर से रेड लाइन जब ग्रीन को इंटरसेक्ट करके नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, इसका मतलब क्या है कि वहां पे अपवर्ड ट्रेंड का एक संकेत है। आप लोगों को दिख रहा है कि मैं पीछे जा रहा हूं, पीछे जा रहा हूं, और यहां पे आप लोग देख पाओगे और आप लोग यहां पे समझ पाओगे कि बेसिकली मैं बताना क्या चाह रहा हूं। ठीक है, तो ये है indicator का लक्षण। मैं आप लोगों को अभी कुछ ट्रेड करके बताऊंगा और मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि कैसे मैं indicator को यूज यहां पे करता हूं। यहां पे आप लोगों को दिख रहा है कि डाउनवर्ड ट्रेंड है सरासर। यहां पे जो रेड लाइन है नीचे की तरफ आया है और भी नीचे जाने का यहां पे आशंका है। मैं 3 मिनट का ट्रेड टाइमिंग सेट किया हूं, 500 डॉलर का इन्वेस्टमेंट, और ये मैंने एक ट्रेड ओपन कर दिया 500 डॉलर का डाउनवर्ड ट्रेड। मैं यहां पे देख लूंगा कि profit यहां पे कितना आ रहा है, 30% अचानक यहां पे profit चेंज हुआ। कभी कभार ये होता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हर एसेट में हमेशा सेम profit परसेंटेज नहीं रहता है। लेकिन दूसरा एसेट पे हम लोग चले जाएंगे, दूसरा एसेट को देखेंगे कि यहाँ पे यूरो न्यूजीलैंड डॉलर जो एसेट है इस पे हम लोग थोड़ा नजर लगाएंगे। और यहाँ पे हम लोग को सरासर ये दिख रहा है कि जो STOCHASTIC indicator है वो अपवर्ड मूवमेंट हम लोगों को दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि हम लोग यहाँ पे STOCHASTIC indicator यूज करके अपवर्ड ट्रेड ओपन कर सकते हैं और मैं यहाँ पे एक अपवर्ड ट्रेड ओपन किया STOCHASTIC indicator यूज करके। यूरो न्यूजीलैंड डॉलर 80% का profit रेट है और देखेंगे कि यहाँ पे हम लोगों को क्या मिलता है। तीन मिनट का ट्रेड टाइमिंग है, बहुत ही एसेंशियल है ये ट्रेड टाइमिंग, क्योंकि जितना क्लोज, जितना टाइम मौका आप दोगे, आपको ये देखना है कि चार्ट लेवल के नजदीक है। लेवल के अगर नजदीक है तो आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए कि ब्रेक अगर करना चाह रहा है चार्ट तो ब्रेक हो पाए वहां पे, ठीक है। ये सब चीज बहुत ही ज्यादा मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। न्यूजीलैंड डॉलर CHF, यहां पे मैं डाउनवर्ड ट्रेड ओपन किया था, चार्ट अभी स्टैग्नेंट है, वन मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स का टाइम बचा हुआ है। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि चार्ट क्यों नीचे नहीं जा रहा है। यहां पे थोड़ा देर वेट करेंगे और देखेंगे, हाँ वाकई में जो profit परसेंटेज था वो थोड़ा कम था, मैं ओवरलुक किया, लेकिन इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखेंगे कि यहाँ पे हम लोग को क्या नतीजा मिलता है, क्या हम लोगों को यहाँ पे एंड रिजल्ट क्या प्राप्त होता है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो दोस्तों, कभी कभार मैं आप लोगों को ये बता दूं, यहाँ पे जो मैंने ट्रेड ओपन किया यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे, यूरो न्यूजीलैंड डॉलर बेसिकली 80 जो रेड लाइन है यहाँ पे STOCHASTIC indicator में, रेड लाइन से ऊपर चला गया है, मतलब ओवरबॉट रीजियन के ऊपर गया है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, ध्यान में रखना होगा। इसका मतलब है वहां पे करेक्शन होगा, चार्ट नीचे आएगा। कभी कभार हो सकता है कि थोड़ा टाइम ले, लेकिन ये time is not going to be forever. ये नीचे आना ही आना है, क्योंकि कभी भी प्राइस बढ़ के आसमान नहीं छू सकता। एक लेवल तक बढ़ेगा, उसके बाद फिर नीचे आएगा। देख लेंगे कि यहाँ पे क्या रिजल्ट हम लोगों को आ सकता है। न्यूजीलैंड डॉलर स्विस फ्रैंक, यहाँ पे पांच सेकंड का टाइम बचा हुआ है, एक सेकंड, और ये रहा हम लोगों का पहला profit, थर्टी परसेंट का profit रेट था। New Zealand dollar Swiss franc six hundred and fifty dollars of total income, one hundred and fifty dollars of profit. Euro New Zealand dollar पे अभी मेरा नजर है और यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे हम लोग बढ़िया profit कर सकते हैं। यहाँ पे मैं और एक ट्रेड ओपन करूंगा यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे।
देखते हैं कि यहाँ पे कुछ और पैसा कमा सकते हैं कि नहीं। We have reached a good level, हम लोग एक बढ़िया लेवल पे चले गए हैं, तो थोड़ा वेट करेंगे। 19 सेकंड्स का टाइम बचा हुआ है। यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे देखेंगे कि क्या होता है। यहाँ पे profit परसेंटेज 80 है, बढ़िया profit है। तो दोस्तों 8 सेकंड का टाइम बचा हुआ है। देखिए कि कितना एक्यूरेट, कितना एक्यूरेट यहाँ पे इंडिकेशन हम लोगों को मिला है। ये रहा profit दूसरे ट्रेड का, यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे 400 डॉलर का अल्टीमेट profit यहाँ पे हम लोग कमाए हैं। मैं यहाँ पे ट्रेड ओपन करूंगा, मैं यहाँ पे ट्रेड ओपन करूंगा, डाउन ट्रेड मैंने ओपन किया है, 50 डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया हूं, 3 मिनट का टाइम फ्रेम डाउनवर्ड ट्रेड मैंने ओपन किया है यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे, क्योंकि मुझे यहां पे ये लग रहा है कि चार्ट नीचे आएगा, क्योंकि ओवरबॉट रीजियन से बहुत ऊपर चला गया है चार्ट, तो यहां पे नीचे आना जरूरी है। तो थोड़ा वेट करते हैं और देखते हैं यहां पे क्या होता है। ये बहुत ही खराब स्थिति आप लोगों को दिख रहा है। 2 मिनट 27 सेकंड का टाइम बचा हुआ, चार्ट अभी भी ऊपर जा रहा है, मतलब यहां पे कितना पोटेंशियल है आप लोग ये समझो। लेकिन दोस्तों दूसरा चार्ट तब तक देख लेंगे कि कौन सा चार्ट यहां पे बढ़िया हम लोग को रिटर्न दे सकता है। यूरो यूएसडी का चार्ट देखेंगे, चार्ट यहां पे क्या मूवमेंट दिखा रहा है थोड़ा देखना जरूरी है। यूरो यूएसडी को समझ पाना बहुत ही मुश्किल बात है। देखते हैं, देखते हैं यूरो यूएसडी लेवल के ऊपर है, लेवल नजदीक है। मैं यहाँ पे यूरो यूएसडी पे एक ट्रेड ओपन किया हूं, डाउनवर्ड ट्रेड, क्योंकि ये लेवल के सामने है तो लेवल तोड़ के ऊपर जाना थोड़ा मुश्किल काम है मेरे हिसाब से। बहुत ट्रेडर ये सेम चीज मानते हैं। तो दोस्तों देखते हैं कि यहाँ पे क्या होता है, चार्ट नीचे आता है या डाउन जाता है। Euro New Zealand dollar, euro USD पे दो ट्रेड ओपन है हम लोगों का, और यहाँ पे बहुत ही बढ़िया नज़ारा हम लोगों को देखने को मिल रहा है। बहुत ही बढ़िया profit यहाँ पे हम लोग कमा सकते हैं। थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ा वेट करके देखना पड़ेगा कि क्या होता है आखिरकार। <clears throat> देखिए हिसाब से बताएंगे, हिसाब से आप लोग देखिएगा तो trading कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आज के डेट में trading ऐसा हो चुका है कि आप अगर बेसिक कुछ चीज फॉलो करते हो तो आप trading कर सकते हो। ऐसे बहुत कोई है जिन लोग जिंदगी भर ट्रेड किए, एक ही indicator का यूज करके, एक ही स्ट्रेटेजी मानो यूज करके ट्रेड किए और बढ़िया पैसा कमाए।
indicator 10, 15, 20 जानने से कोई फायदा नहीं है, लेकिन फायदा इसी में है कि आप एक indicator को बढ़िया से जानो, बढ़िया से सीखो और उसी को यूज करके बढ़िया से आप लोग पैसा कमा सकते हो। क्योंकि जितना ज्यादा आप एक indicator को पॉलिश करोगे, घिसोगे, उतना वो बेहतर रिजल्ट आपको कभी ना कभी जाके देगा ही। और दोस्तों और एक चीज बता दूं मैं आप लोगों को, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक को यूज करके रजिस्टर कीजिए और रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर डिपॉजिट कीजिए तो आपको मिलेगा 100% का Welcome Bonus. तो ये जो मौका है इसको हाथ से जाने मत दीजिए। बोलते ही बोलते यहाँ पे हम लोग को एक लॉस हो चुका है यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे, हम लोग को बहुत कड़ा लॉस हुआ है। यूरो यूएसडी अभी भी साथ दे रहा है और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यूरो यूएसडी पे एक अपवर्ड ट्रेड ओपन करेंगे तो हम लोग कुछ पैसा जरूर कमा सकते हैं। मैंने एक ट्रेड ओपन किया है यूरो यूएसडी पे अपवर्ड, क्योंकि चार्ट करेक्शन हुआ है लेकिन ऊपर लेवल है, करेक्शन हुआ है मतलब ये ऊपर जाएगा ही जाएगा, ये मेरा अनुमान है। देखते हैं क्या होता है। तो जो बात मैं कर रहा था दोस्तों, जाइए रजिस्टर कीजिए, डिपॉजिट कीजिए and you will get 100% of welcome bonus. ठीक है दोस्तों, और मैं आप लोग को यह बता दूं कि आप लोग कभी भी ट्रेड कर सकते हो, कभी भी पैसा कमा सकते हो, कहीं से भी ट्रेड कर सकते हो, कहीं से भी पैसा कमा सकते हो मोबाइल एप्लीकेशन से। तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो मेरा टेलीग्राम सिग्नल trading ग्रुप और मेरे साथ every Monday to Friday trade करना चाहते हो तो आप बिल्कुल कर सकते हो। यहाँ पे यूरो यूएसडी का और एक घमासान profit हम लोगों को मिला है और एक यूरो यूएसडी अभी भी बचा हुआ है, 3 मिनट का टाइम है। देखते हैं दूसरा चार्ट और दूसरा चार्ट पे क्या हो रहा है ये देखेंगे। जीबीपी यूएसडी, जीबीपी यूएसडी पे क्या हो रहा है देखेंगे। GBP euro, GBP USD downward moving है, मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ा अमाउंट हम लोग बढ़ा देंगे और यूरो यूएसडी मेरे हिसाब से ऊपर जाएगा ही जाएगा। यहाँ पे मैंने और एक ट्रेड ओपन किया यूरो यूएसडी पे, 180 डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट है, 82% का profit है। यूरो यूएसडी एक ऑलरेडी चल रहा है जहां पे हम लोगों को ऑलरेडी एक मिनट का टाइम बचा हुआ है ट्रेड एक्सपायरी में, वहां पे 50 डॉलर का इन्वेस्टमेंट है। जीबीपी यूएसडी पे 80 डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट है। देखेंगे क्या होता है। बहुत बढ़िया चल रहा है ये trading सेशन, बहुत बढ़िया indicator है, बहुत ही बढ़िया इंडिकेशन दे रहा है and I am really feeling hoping कि यहाँ पे हम लोग बेटर पैसा कमा सकते हैं। थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ा देखेंगे कि आगे क्या होता है।
थोड़ा वेट करेंगे। यहाँ पे यूरो यूएसडी जो ट्रेड है, चौथा ट्रेड, 48 सेकंड्स का टाइम बचा हुआ है। दोस्तों देखिए, एज ए ट्रेडर आपको हमेशा ये चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि आप बहुत बढ़िया डिसीजन ले रहे हो, आप बहुत बढ़िया तरीके से आपका जो अकाउंट डिपॉजिट है उसको आप यूज कर रहे हो profit को मैक्सिमाइज करने में। लॉस होता है, you can not win every trade, ये संभव नहीं है मेरे हिसाब से। कोई भी ट्रेडर जो बढ़िया ट्रेड करता है वो भी आपको यही बात बताएगा, लेकिन wealth management, money management and proper utilization of your money, of your account balance can make a big difference. यहां पे यूरो यूएसडी पे हम लोगों को एक लॉस हुआ, बहुत ही क्लोज थे हम लोग, लेकिन फिर भी हम लोग को यहाँ पे लॉस हुआ। देखते हैं कि जीबीपी यूएसडी हम लोग को यहाँ पे क्या रिजल्ट देता है। जीबीपी यूएसडी बहुत बढ़िया पोजीशन पे है, एक मिनट का टाइम फ्रेम है। दोस्तों पांच ट्रेड लगभग मैं ओपन किया हूं, जिसमें से दो ट्रेड profit है, दो ट्रेड लॉस है। ये जो ट्रेड है ये हम लोगों को और ज्यादा profit देगा, ये मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। और देखिए दोस्तों, सबसे अहम चीज कि ये जो STOCHASTIC indicator है, इतना सिंपल indicator है, क्या बढ़िया रिजल्ट दे रहा है, क्या बढ़िया इंडिकेशन दे रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो को ध्यान से देखिए, फिर से मैं दोहरा देता हूं आप लोगों के लिए कि रेड लाइन जब इंटरसेक्ट करके नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, you have to open upward trade. Red line intersect करता है ग्रीन को और ऊपर से नीचे की तरफ जाता है, तब आपको ओपन करना है डाउनवर्ड ट्रेड। नीचे से ऊपर रेड लाइन ग्रीन को इंटरसेक्ट कर रहा है तो अपवर्ड ट्रेंड, ऊपर से नीचे डाउनवर्ड ट्रेंड। ध्यान में रखिए सात सेकंड का टाइम बचा हुआ है और हम लोगों के पास बहुत बढ़िया एक मौका ये रहा। profit जीबीपी यूएसडी का 82% का रिटर्न था यहाँ पे, 145 डॉलर्स ऑफ टोटल इनकम। तो दोस्तों ये रहा STOCHASTIC indicator का मोबाइल trading का डेमोन्स्ट्रेशन। आशा करता हूं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप लोग वीडियो को पसंद करते हैं, जैसे मैं समझा रहा हूं वो पसंद करते हैं, तो Like बटन जरूर दबाइए, Share कीजिए वीडियो को दोस्तों यारों में, सबको बोलिए। अगर उन लोगों को trading करना है तो वो लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं मेरा Telegram signal trading group. Every Monday to Friday मेरे साथ ट्रेड कर सकते हैं। बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। और दोस्तों कृपया मेरे चैनल, मेरे यूट्यूब चैनल Soumyo Roy को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं लाते रहूंगा ऐसा ही बढ़िया trading strategies using mobile, using laptop, and I'm going to teach you guys how exactly you can make money and how exactly you can make your life better. Thank you so much. आज के लिए इतना ही। जय हिंद।